Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Bharat Forge की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। इसके साथ कंपनी की ओर से six point five rupees per equity share का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है और इसका approval guys annual general meeting में किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। गाइज पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। मिलियंस में नंबर है। इनकम है फोर्टी टू हंड्रेड नाइनटीन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में thirty nine hundred twenty two point three crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में thirty six hundred eighty six point eight crore का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों की इनकम में इंक्रीज किया है। Expenses thirty eight hundred forty three point five crore का, पिछले क्वार्टर में thirty five hundred twenty nine crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में थर्टी फोर हंड्रेड सिक्सटी nine crore का एक्सपेंस हुआ था। जबकि expenses quarter on quarter, year on year में इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है three hundred seventy five point four crore का, पिछले क्वार्टर में थ्री हंड्रेड नाइन्टी थ्री करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में two hundred seventeen point eight crore का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में फॉल है क्योंकि एक्सपेंस बहुत ज़्यादा किया गया था, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। और गाइस यहाँ पे एक्सपेंसेस अगर हम बात करें तो एक्सपेंस जो इंक्रीज हुआ रॉ मटेरियल्स और कंपोनेंट कॉस्ट में इस बार एक्सपेंस हुआ two thousand eleven point eight crore का। नेट प्रॉफिट कंपनी का है टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में two hundred fifty four point five four crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में one hundred twenty seven point seven crore का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। E P S five point zero seven rupees का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो यहाँ पे एवरेज पेश किया है, क्योंकि देखिए कंपनी का इनकम तो बहुत अच्छी ग्रोथ रहा है बट एक्सपेंस ज़्यादा होने के कारण क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में डाउन है। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में fifteen thousand nine hundred nine point four crore का और ट्वेंटी थ्री में थर्टीन थाउजेंड एटी थ्री करोड़ का इनकम में इंक्रीज किया है, लेकिन expenses fourteen thousand four hundred sixty three crore का और ट्वेंटी थ्री में twelve thousand one hundred seventy six point nine crore का एक्सपेंस में भी इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। Operating profit one fourteen hundred fifty eight point nine crore का और ट्वेंटी थ्री में eight hundred twenty six point nine crore का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट यहाँ पे कंपनी का नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी को हुआ है नाइन हंड्रेड टेन करोड़ का और ट्वेंटी थ्री में five hundred eight point three crore का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। E P S twenty point four three rupees का ट्वेंटी थ्री से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो कंसोलिडेटेड में बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ, यहाँ पे सिर्फ क्वार्टर ऑन क्वार्टर की प्रॉफिट में डाउन है, वो भी एक्सपेंस ज़्यादा होने के कारण, लेकिन ओवरऑल अगर देखा तो अच्छे रिजल्ट पेश किया है। स्टैंडअलोन में two thousand twenty three hundred sixty six point seven crore का इनकम है, पिछले क्वार्टर में twenty two hundred seventy ninety seven point nine crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में टू थाउजेंड थर्टी सिक्स करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। Expenses eighteen hundred forty point seven crore का, पिछले क्वार्टर में seventeen hundred ninety three point five crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में सिक्सटीन हंड्रेड एटी करोड़ का एक्सपेंस हुआ था।
जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट पाँच सौ बारह पॉइंट सात करोड़ का, पिछले क्वार्टर में पाँच सौ चार पॉइंट चार करोड़ का और मार्च तेईस क्वार्टर में तीन सौ पंद्रह पॉइंट तीन करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट है तीन सौ नवासी पॉइंट छह करोड़ का, पिछले क्वार्टर में तीन सौ सतहत्तर पॉइंट आठ करोड़ का और मार्च तेईस क्वार्टर में दो सौ चौवालीस पॉइंट पाँच करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो इंक्रीज है, जबकि कॉन्सॉलिडेटेड का प्रॉफिट में डाउन था और स्टैंडअलोन में इंक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर के भी प्रॉफिट में इंक्रीज किया है। E P S eight point three seven rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट यहाँ पर ठीक ठाक अच्छी रिजल्ट पेश किया। सेगमेंट वाइज बात करें तो फॉर्गिंग्स, डिफेंस और अदर्स, इन तीनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। क्वार्टर एंडेड में इंक्रीज है, फाइनेंशियल ईयर एंडेड में भी इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल अगर रिजल्ट देखा जाए तो यहाँ पे अच्छी रिजल्ट देखने को मिल रही है। रीजन क्या है कि कंपनी का जो इनकम है, प्रॉफिट जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में सिर्फ कंसोलिडेटेड में डाउन था, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो अच्छे रिजल्ट पेश किया। और अगर हम इसके ऑपरेटिंग मार्जिन की बात करें तो कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन है twenty eight point three one percent का, profit margin sixteen point seven three percent की। और अगर हम इसके शेयर्स की बात करें तो कंपनी का जो शेयर है twelve hundred sixty one के रुपीज़ के आसपास कंपनी का शेयर ट्रेड करे और रिजल्ट आते ही वन परसेंट का तेजी देखने को मिला। प्रॉफिट दिया है कंपनी वन मंथ में सिक्स पॉइंट फोर परसेंट का प्रॉफिट और थ्री सिक्स मंथ में ट्वेंटी परसेंट की प्रॉफिट दी है। तो गाइस कंपनी का शेयर देखा जाता है एक सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रही थी, लेकिन अब यहाँ से चांसेस है कि कंपनी वापस से जो है रिवर्स कर सकती है। तो अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं गाइस तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। अगर आप इसमें लॉन्ग टर्म में लेना चाहते हैं तो उसको होल्ड कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो के एंड करते हैं। अगर कोई डाउट कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।